नमस्कार साथियों हम इस समय पहुंच चुके हैं प्राथमिक विद्याले कल्यानपूर घोसी में इस्तिति आपको साफ दीख रही है कि जरजर भौन में किस तरह से यह प्राइमरी पार्ट साला चल रही है आप देख रहे हैं तस्वीर साफ है और यह सबसे यहाँ पे इसके खुद इस प्राथमिक विद्याले की उपर जो यह हाई बोल्टेज का तार गुजरा हुआ है यह कहीं न कहीं बहुत ही घातक है तस्वीर साफ है कि आप खुद देखकर आकलन कर सकते हैं कि यह बच्च जर जर हो चुका है पूरा यह स्कूल मगर आखिरकार सरकार कब लेग से ठीक सटा हुआ यह इस्कूल है प्राइमरी पार्ट साला है यहां से सामने आप तस्वीर देख रहा है यह गोरखपूर बनारास हाईवे है नेशनल हाईवे है और उसी के किनारे यह प्राथमिक विद्याले का लियानपूर का सिच्छा छेत्र घोसी का यह प्राइमरी प बताया जाए आप इस्कूल का यह प्रांगड है आप देख सकते हैं कि पानी वहां पर मसीन लगी हुई है मगर पानी निकासी का कोई वेवस्था नहीं है आखिरकर यह पानी वेवस्था क्यों नहीं है जहां पर खुद गंदगी का अमबार लगा हुआ है स्वक्ष भारत सब्यान स्वक्ष मीशन की बात तो बहुत होती है मगर सच में क्या पहले तो सरकारी तंत्र ही फेल है फिर आम आदमी को कैसे समझाया जाए और यह प्राइमरी पार्ट साला है जो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है और हाई टेंशन तार के नीचे है आखिरकार इसका धिकारी का लड़का पढ़ता है और यही रीजन है कि इसकी तस्वीर नहीं बदल लही है अगर यहाँ पे किसी नेता का लड़का पढ़ रहा होता किसी मंत्री का लड़का पढ़ रहा होता किसी साहब का लड़का पढ़ रहा होता तो इसकी तस्वीर जरूर बदल जाती और कब इसमें सुधार होता है वो इसे सिच्छा के लिए तमाम बजट बनाए जाते हैं सिच्छा सुधार की तमाम बाते होती हैं मगर सच में धरातल पे इस्तिती क्या है इन बच्चों की तस्वीर को देखकर खुद आकलन कर सकते हैं और सोच सकते हैं अरे सुनो सुनो आई स्कूल तो अनलों का देवाल फाट गई बाहर डर ना लगे ला बच्चे छोटे-छोटे बच्चे इनको कुछ नहीं पता है हम अंदर की तस्वीर और क्या दिखाते हैं मगर यह तस्वीर हम बाहर से दिखाना चाहेंगे यह पूरी तरह से गीर चुक ग सब्सक्राण का सब्सक्राण गांट है आखर का रूतरysis सरकार की तब आखे खुलेगी और यहां скool के तस्वीर बदले हैं तब बदलेगी सूरत जहां पर यह मासुम बच्चे आते हैं अपनी सवीर बनाने अपनी तकदीर बनाने अपना भविष्व बनाने मगर जो के स्कूल को देख रहोंगे और आक्लन कर रहोंगे कि जिसकी हालत खुद खराब है वह हमारी तक्दीर का बनाएगा आप जिसकी सूरत खुद बिगड़ चुकी है आखिरकार इन बच्चों की सूरत को इन बच्चों का भविस्ट क्या बनाएगा और हम बाते क्या करें तस्वीर साफ है कि जर जर हो चुका ये भवन ये बताने के लिए काफी है कि सरकारी तंत्र फेल है और यहां पे कहीं न कहीं कमि सोचने वाली बात है यह देखिए यह इस स्कूल प्राइमरी पाट साला का यह यहां पे सौचाले है उपर से तो यह बंद है यह दो इसमें ताला भी लगा हुआ है गजब का निर्मान कार है ताला लगा हुआ है मगर यह नीचे से खुला हुआ है अब इसकी तस्वीर आती होंगी और यहां पर खुल सोख सकते हैं और यह देखिए